हलो एवरिबड़ी, बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपने इस प्रोजेक्ट के अंदर, जिसके अंदर हम एक Chrome Extension बनाने वाले हैं, और उसके लिए हम यूज करेंगे HTML, CSS और JavaScript, तो इस वीडियो के अंदर basically हम एक Color Picker बनाने वाले हैं, जिसकी मदद से हम किसी भी वेबसाइ जो है, यह extension हम अभी बनाने वाले हैं, जिसके मैं इसके उपर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर एक window open हो जाती है, और इसके उपर एक बटन है, और अगर यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, तो यह देखे, यह आईड्रॉप यहाँ पर open हो चुका है, और इसकी मदद से मैं कि PCB webpage के उपर का, और सिर्फ webpage के उपर का नहीं, यहाँ पर computer के अंदर जो भी window है आपके पास, और कोई भी application अगर है, वहाँ से भी कोई भी color में यहाँ से pick कर सकता हूँ, देखे, इस तरह से, यहाँ पर example के लिए मैं यहाँ पर यह red वाला pick करता हूँ, तो आप यहाँ पर द चुका है, तो अगर मैं यहाँ पर जाके सिर्फ control V या फिर command V करता हूँ, तो जो भी copied color है, यह यहाँ पर paste हो जाएगा, ठीक है, तो यह simple सा extension हम इस वीडियो के अंदर बनाने वाले हैं, और हाँ, इस वीडियो के अंदर जो भी आप सीखोगे, उस knowledge को use करके, आप किसी भी टाइब का complex जो है extension आप बना सकते हो, ठीक है, तो बिल्कुल time waste नहीं करते हैं, लेट्स के स्टार्टेट, तो सबसे पहले यहाँ पर आते हैं, मैंने एक folder बनाया है, Chrome EXT नाम से, आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हो, और इस folder के अंदर अभी मेरे पास एक folder है, जिसके यह एक, मतलब यह अलग-अलग size की images है, यहाँ पर देखें, तीन images, जो की हमारे extension के लिए चाहिए होगी, उसका file icon दिखाने के लिए, या फिर वो extension का icon जो होता है, उसको दिखाने के लिए, ठीक है, अभी सबसे पहले extension बनाने के लिए हमें एक file create करनी होगी, जो की है manifest.json ठीक है, यह वो file है, जहाँ से पूरा जो metadata होगा हमारे extension के बारे में, वो हमारा browser क्या करता है, उसको pick करता है, और इसके हिसाब से जो हमारा extension है, वो काम करता है, ठीक है, तो इसके अंदर पूरा metadata होगा, और यह एक basically JSON file होगी, तो सबसे पहले आपर नाम लिखते हैं, तो name आपको देना है, और इसको नाम देते है, color, देखिए, color picker, इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पर description आप दे सकते हो, so description, और यहाँ पर मैं दूँगा, कि color picker extension, और इसके बाद हमें version देना है, जो हमारा extension का version है, तो मैं यहाँ पर दूँगा, 1.0, और इसके बाद हमें देना है, देखिए, manifest version, देखिए, version इस तरह से, यह जो manifest file है, इसका version हमें देना है, और अभी इस time यहाँ पर जो है, वो है 3, तो आपको यहाँ पर 3 लिखना है, और उसके बाद करना है, यहाँ पर करना है, देखिए, background, अभी यह background basically क्या है, कि आपका जैसे ये install हो जाता है extension तो हम कुछ background process जो है वो run कर सकते हैं जो अगर आपको हमें कुछ initialization करना है या फिर और भी कुछ चीजे हमें extension के लिए चाहिए होगी prepare करने के लिए तो वो हम यहाँ पर कर सकते हैं तो यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको नाम देंगे यहाँ पर आपको लिखना है service worker ठीक है तो यह basically browser के workers में काम करेगी यह जो अपकी file है तो मैं यहाँ पर इसको नाम देता हूँ background.js ठीक है यह file अभी दग हमारे पास नहीं है इसको हम create करेंगे अभी क्या करते हैं यहाँ पर आते है और जल्दी से मैं करता हूँ background.js ठीक है इसके अंदर अभी फिलाल के लिए कुछ ने करेंगे अभी यह जो हमारा metadata है यह complete हो चुका है अभी हमें जाना है हमारे browser के अंदर और यहाँ पर जो extension tab है इसके अंदर जाके manage extensions और यहाँ पर देखिए right side में आपको एक toggle button दिखेगा यह by default कुछ इस तरह से होगा अभी हमारा जो extension है यह development mode के अंदर है तो हमें यहाँ पर इसको upload करना है राइट तो यहाँ पर क्या करेंगे इसको developer mode जो है यह on करेंगे फिर यहाँ पर हमें यह तीन buttons यहाँ पर दिखेंगे ठीक है तो यहाँ पर आपको जाना है load unpacked और यह आपको select करना है जो भी अपना project का folder है तो यहाँ पर मेरे पास है देखें यह है यहाँ पर यह folder और यह folder देखें Chrome ext इसको मैं select करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह जो हमारा extension है यह यहाँ पर आ चुका है ठीक है और इसका एक unique id यहाँ पर generate होता है और यह service worker यहाँ पर हमारा काम करा है जो background.js file जो हमने बनाई है ठीक है अभी यह आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो icon है यह default icon है हमें चाहिए हमारा custom icon तो उसको लगाने के लिए हमें जाना है अपने code editor के अंदर और आपको सबसे पहले जाना है देखे यहाँ पर जाना है और यहाँ पर कर सकते हो आप देखे इस तरह से एक property add करनी है वो है icons और यहाँ पर basically आपको देना है अलग-अलग sizes में यहाँ पर देना है तो 16 जो है मैं दूंगा हमारे देखे images के अं 16.png और इसी तरह से हमारे पास और एक है वो है 32 size यहाँ पर करते हैं देखे images पिकर यह होगी 32.png और इसके बाद और एक हमें करना है वो है 48 देखे 48 और यहाँ पर करते है slash images picker 48.png ठीक है सेव करते हैं फिर से चलते हैं और यहाँ पर मैं क्या करूंगा अभी देखे इसको रिफ्रेश करता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो आइकॉन है हमारा यहाँ पर आचुका है अभी यह extension हमारा ब्राउजर के अंदर आचुका है तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पर जो पॉजल का आइकॉन दिख रहा है इसके अंदर बेसिकली हमारे सारे आइकॉन होते हैं तो यहाँ पर आते हैं अभी तक हमारे पास कुछ नहीं है मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूं इसको और फिर से इसके अंदर चेक करता हूं देखे यहाँ पर क कि इसके अंदर और एक चीज करते देखे एक property हमें आइड करनी होगी actions और यहाँ पर action अपको लिखना है और यहाँ पर इसके अंदर आपको लिखना है default pop-up और यहाँ पर का नाम देना है तो मैं यहाँ पर देता हूँ pop-up.html और यहाँ पर करते हैं इस तरह से अभी यह जो फाइल है यह हमें create करनी होगी तो इसके root folder के अंदर आके करते है pop-up.html और इसके अंदर बेसिकली जो भी हमारा boilerplate है वो में create करूँगा ठीक है यहाँ पर हमें title और यह meta tag विकरा इनकी यहाँ पर जरूरत नहीं है यहाँ पर एक काम करूँगा हमें इस file के लिए css चाहिए होगा तो मैं यहाँ पर link tag open करूँगा और यहाँ पर लिखते है pop-up.css ठीक है यह file अभी हम बनाएंगे और इसी के साथ में हमें javascript भी चाहिए तो यहाँ पर मैं करूँगा src और यहाँ पर करते है pop-up.js ठीक है यह दो files हमें बनानी होगी तो यहाँ पर आते है pop-up.css और pop-up.js यह दो files हमें बनानी है pop-up.js इसको बन करते हैं थोड़ी देर के लिए और अभी आपको मैं बताता हूँ कि यह जो popup.html है यह फाइल बेसिकली किसके लिए हैं यहाँ पर जल्दी से मैं करता हूँ h1 और यहाँ पर करते हैं color picker ठीक है save करते हैं और चलते हैं browser में और अभी एक बार refresh करता हूँ और यहाँ पर जैसे मैं अभी यह करूँगा तो यहाँ पर अभी तक यह gray है तो मैं क्या करूँगा एक बार यहाँ पर करता हूँ देखे इसको open करते हैं तो यह डेव टूल open हो जाएगा हमारे यह देखे background chase और यहाँ पर यह जो आपको cog icon दिख रहा है इसका मतलब यह हमार service worker है तो अभी तक हमें कुछ दिख नहीं रहा है तो देखते अभी हमें क्या करना होगा एक बार इसको refresh करते हैं यहाँ पर refresh होने के बाद page refresh करते हैं और अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर icon हमारा yellow हो चुका है और बैद वह यह color जिला यह दूसरा वाला extension है जो मेरे पा अगर कोई भी extension में open करता हो देखे color जिला है for example तो यह जो यहाँ पर pop-up आपका open हो रहा है यह basically हमारी यह वाली फाइल है जो यहाँ पर हमने बनाई है pop-up.html ओके तो यहाँ पर थोड़ी से style करते हैं इसको सबसे पहले तो structure बनाते हैं h2 यहाँ पर मैं दूँगा और यह यहाँ पर करते है welcome to my color picker जो भी आपको यहाँ पर लिखना है आप लिख सकते हो और इसके बाद यहाँ पर मैं क्या करूंगा एक button create करूंगा ठीक है so button और button को एक class देते हैं so यह class होगा इसको करते है change color btn और इसके अंदर लिखते है कि pick color ठीक है इस type का यह button होगा और इ पर एक डियूब बनाते हैं और इस डिव के अंदर इस क्राम करते इस को एक class देते के class और इसको करते हैın selected color बिसके लिए जो भी color हम सिलेक करेंगे वो इस डिव के अंदर हम दिखाने वाले हैं ठीक है जो भी color पिक करेंगे और अभी इसके अंदर यहाँ पर एक span बनाता हूं और इस span को एक class देते हैं यह basically इसके अंदर जो color हमने पिक किया है वो color यहाँ पर दिखाएंगे इसको नाम देते है color grid ठीक है इसके अंदर दिखाएंगे और इसके बाद और एक हमें चाहिए span इसके अंदर बेसिकलिए जो खुद color है उसकी जो hex value है वो हम इसके अंदर दिखाएंगे तो यहाँ पर करते है color value class देते हैं इसको by default यह empty होगा अभी चलते हैं फिर से हमारे chrome के अंदर और यहाँ पर मैं फिर से इसको refresh करता हूँ और अभी देखते हैं इसको open करके तो आप देख सकते हो यह हमारा जो welcome to my color picker आया और यहाँ पर यह बटन हमारा है ठीक है अभी जल्दी सी इसको style करते हैं तो चलते हैं फिर से हमारे code के अ body को select करेंगे देखें अभी यह body मतलब जो हमारी website है यहाँ पर जो भी website open होगी इस body की बात नहीं हो रही है यहाँ पर बात हो रही है हमारा जो pop-up.html है उसकी body यह वाली ठीक है तो यहाँ पर करते हैं सबसे पहले तो मैं करूंगा background और background यह वाला color है देखें यह थोड़ नहीं है मैं क्या करता हूँ इसको कट करता हूँ यहाँ से और एक डिव बनाते है देखें रैपर और और यहाँ पर एमेट जो हमारा extension है वी एस कोड का उसको मैं यूज़ कर रहा हूँ तो इसकी बज़े से यह shortcut यहाँ पर काम कर रहा है ठीक है डॉट रैपर करके मैंने ट से लेक करूंगा जो रैपर हमने बनाया है जो देखें रैपर और रैपर के अंदर सबसे पहले हमें क्या करना है यहाँ पर करते हैं विड्थ देखें विड्थ करते हैं इसको 300 पिक्सल और इसके बाद text align करते हैं सेंटर ताकि इस रैपर के अंदर जितनी भी चीज़े वह center हो जाए, एक बार इसको check करते हैं, so यहाँ पर आते हैं, refresh करते हैं, और फिर से मैं करूँगा इसको open, तो अभी आप देख सकते हो कि background color इसका change हो चुका है, और सारी चीज़े center में आ चुकी है अभी जो button है, उसको style करते हैं, so आते हैं यहाँ पर और मैं button को select करूँगा, so यह basically हमारा है, change color button, so यहाँ पर इसको इस तरह से मैं ने select कर दिया, और सबसे पहले तो width करते हैं 200 pixel, और उसके बाद outline करते हैं, none, और border करते हैं, none, देखे, border none, border radius थोड़ी सी करते हैं, ताकि इसके round जो है, वो उसके जो corners है, वो round हो जाए, so, 2 pixel, हलक असा करते हैं इसको, और उसके बाद padding हमें चाहिए, होगी button के अंदर, so, यहाँ पर करते है 5 pixel padding, और उसके बाद background देते हैं, इसको कुछ color हमें चाहिए होगा, तो इसका जो color है, वो yellow वाला color है, यह मेरे पास color है, इसको मैं paste कर देता हूँ, ठीक है, यह कुछ इस तरह से दिखेगा color, और उसके बाद, जो cursor है, वो हमें करना है, pointer, ठीक है, save करते हैं, और एक बार check करते हैं, refresh करके, और यहाँ पर फिस से मैं open करूँ इसको, तो अभी आप देख सकते हो, कि यह कुछ इस तरह से दिख रहा है, आप चाहो तो इसको hover effect भी दे सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर नहीं दूँगा, अभी क्या करते हैं, अभी इसके उपर click होने के बाद, हमारे पास जो color picker है, वो आना चाहिए, ठीक है, तो उसको देखते हैं कैसे करना है, उसके लिए चलते हैं हमारे code editor के अंदर, और यहाँ पर आप देख सकते हो, कि popop.js जो फाइल है, यह हमने बनाई है, और इसको link भी किया है, आपर देखे, तो इसके अंदर आते हैं, तो सबसे पहला काम, हमें उस बटन को get करना है, तो यहाँ पर करते है, btn, और document, यह normally उसी तरह से हम इसको get करेंगे, query selector use करेंगे, और इसको हमने क्या दिया है, एक बद चेक करते हैं, देखे, change color btn, तो इसको मैं इस तरह से यहाँ पर लिखूँगा, और अभी यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखे, हम इसके उपर एक event listener लगाएंगे, btn.add event listener, और इसके उपर देंगे click event listener, और यहाँ पर, देखे, इस तरह से यह callback इसके अंदर देंगे, तो जैसे इसके उपर click हो जाएगा, तो यहाँ पर यह log होना चाहिए, एक काम करते हैं, यहाँ पर इस तरह से, देखे, clicked, और इसको check करते हैं एक बार, यह हमारा जो listener है, यह काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है, अभी चलते हैं यहाँ पर, इसको मैं open करूँगा, अभी इस pop-up के उपर आपको right click करना है, और inspect यहाँ पर करना है इस तरह से, और मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ, और यहाँ पर देखते हैं, देखिए, इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लाता हूँ, और अभी क्या करते हैं, मैं क्या करूँगा, इसके उपर click करूँगा, यह पीछे चला गया, इसको मैं ऐसे कर लेता हूँ, और यहाँ पर console हमारा log, जो console है वो open करना, यह basically हमारा इसके लिए है, यह जो pop-up है, इसके अंदर जो भी हम log करेंगे, वो इसके अंदर दिखेगा, यहाँ पर करते है pick, तो देखे, जैसे click करूँगा, तो यह click जो हमारा listener है, वो काम कर रहा है, ओके, चलते हैं फिर से code editor के अंदर, और यहाँ पर हमें log तो नहीं करना है, यहाँ पर और दूसरी चीज़े करनी है, सो सबसे पहले करते है, let और यहाँ पर, देखे, यहाँ पर कुछ, हमें एक array receive होने वाला है, उसके अंदर का पहला item हमें यहाँ पर gate करना है, अब यह क्या gate करने वाले हम, यहाँ पर देखे, सबसे पहले तो हम await use करेंगे, और यहाँ पर await use करना है, तो async हमें लगाना होगा, और यहाँ पर basically chrome की जो APIs है, वो हमें मिलती है, तो आपको इस तरह से chrome object यहाँ पर लिखना होता है, यह globally इसके अंदर available हो जाएगा हमें, और इसके अंदर basically, जो chrome की जितनी भी tabs है, वो हम इस तरह से get कर सकते हैं, इसके अंदर आपको query करनी होती है, देखे, query इस तरह से लिखना है, और इसके अंदर एक object पास करना है, active true, जो भी active tab है, और current window यहाँ पर करना है, इसको भी true, ठीक है, यह side bar जो है, बंद कर लेता हूँ, अभी यहाँ पर इसको lock करके देखते हैं, कि tap के अंदर हमें क्या मिल रहा है, ठीक है, save करते हैं, आते हैं यहाँ पर, और मैं फिर से यहाँ पर क्या करूँगा, इसको refresh करता हूँ एक बार, और इसको open करते हैं, राइट क्लिक, inspect, तो यह फिर से यहाँ पर हो जाएगा, open देखें, और अभी मैं करूँगा इसके उपर click, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जो पहला item है, उस अरे के अंदर, यह basically, जो भी current tab है, यहाँ पर इसकी information है, ठीक है, तो बहुत सारी information इसके अंदर है, देखें, यह इसके अंदर ID है, यह basically इस tab के ID है, जो tab यहाँ पर, जिस tab के अंदर हमने, यह जो extension ने उसको open किया है, ओके, अभी आता है फिर से code editor के अंदर, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो हमें करना है, फिर से, देखे, chrome और इसके उपर call करना है, scripting, देखे, scripting, और execute script, इस तरह से एक method call करनी है आपको, और इसके अंदर एक object पास करना है, ठीक है, तो यह जो object होगा, यह basically इसके अंदर हम बोलेंगे target, और यहाँ पर आपको एक object, इसकी value भी एक object होगी, जिसके अंदर आपको tab id देनी है, ठीक है, तो basically यह जो method हम call कर रहे है, यह इसके लिए कर रहे है, कि कोई भी अगर script हमें inject करनी है, हमारे web page के अंदर, तो हम इसके जरिया कर सकते है, execute script, तो यहाँ पर target देना है कि, कौन से tab के अंदर हमें इसको inject करना है, तो यह जो current tab है, उसकी id हम pass करेंगे, इसकी value, देखें, यहाँ पर करते है tab.id, जो हमें यहाँ पर tab मिली है, ठीक है, तो उसके अंदर हमें inject करना है, और क्या inject करना है, तो मैं यहाँ पर बोलूँगा, एक function inject करनी है, जिसको यहाँ पर नाम देते है, pick color, ठीक है, यह function अभी दख हमारे पास नहीं है, हम इसको अभी create करने वाले हैं, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आता हूँ, और यहाँ पर करते है, pick color, यह function हो गई, और यहाँ पर करते है, console.log, यहाँ पर करते है, script working, ठीक है, save करते है, और चलते हैं, फिर से हमारे ब्राउजर के अंदर, एक बार फिर से मैं refresh करूँगा इसको, और इस बार मैं क्या करूँगा, यहाँ पर देखे, इसका console open करता हूँ, जो web page का console है, और अभी मैं यहाँ पर करूँगा, इसके उपर click, तो अब देख सकते हों कि, यहाँ पर error जो है, वो आ चुकी है, और हम अभी development mode के अंदर है, तो हमें जितनी भी errors है, वो आपको यहाँ पर दिखेगी, यहाँ पर मैं click करूँगा, तो यहाँ पर क्या problem है, यह हमें दिखेगा, तो यह यहाँ पर जो script हम inject कर रहे, यह काम नहीं कर रहे है, और इसका reason यह है, देखे, हमें आना है manifest JSON के अंदर, और for security reason, यहाँ पर हमें permissions भी pass करनी होती है, यहाँ पर करते हैं, देखे, आपको देना है यहाँ पर permissions करते हैं, और यहाँ पर यह basically होगा एक array, इस तरह से, और इसके अंदर आपको देना है active tab, और इसके साथ में और एक देनी है, वो है scripting, ठीक है, basically इसको हम permissions दे रहे हैं, कि scripting करना इसके अंदर allow है, मतलब script जो है, उसको inject करना, यहाँ पर allow है, ओके, फिर से चलते हैं हमारे browser के अंदर, और इसको मैं करता हूँ clear, फिर से back आते हैं, यहाँ पर करते हैं, इसको refresh, और अभी यहाँ पर open करके, फिर से एक बार चेक करते हैं, तो अभी फिर से एक error आ चुकी है, और यहाँ पर, देखे, यह जो error है, cannot access Chrome URL, यह error इसकी बज़े से आ रही, क्योंकि यह जो हमारा page है, यह आप देख सकते हो, Chrome extensions है, यहाँ पर यह हमारा extension काम नहीं करेगा, उसके लिए हमें जाना होगा, किसी भी website के उपर, तो यहाँ पर एक tellwin CSS का जो documentation है, यह website open की मैंने, यहाँ पर अगर मैं अपना extension open करता हूँ, और इसका console भी open करते हैं, यहाँ पर, और अभी मैं क्या करूँगा, देखे, यहाँ पर click करूँगा, तो आप देख सकते हो, script working, इसका मतलब यह है कि, हमने हमारे extension से, यहाँ पर इस webpage के अंदर, script inject की हैं, ओके तो अभी फिर से चलते हैं, हमारे popup.js के अंदर, अभी यहाँ पर एक चीज हमें समझनी हैं, देखे, यह जो हमारा code run हो रहा है, यह हो रहा है, अलग process के अंदर, यह हमारे webpage के अंदर, यहाँ पर run नहीं हो रहा है, जो website है, और जो function हमारी है, यह अलग context के अंदर run हो रही है, यह हमारे इस webpage के, जो भी website आपके open है, यहाँ पर यह run हो रही है, इसका मतलब यह हुआ कि, यहाँ पर जो भी variables हमने बनाए है वो हम इस function के अंदर use नहीं कर पाएंगे, ठीक है अगर करना है तो यहाँ पर arcs नाम की एक property आती है, उसके तुरू हम pass कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर जरूरत नहीं है, ठीक है, लेकिन possible है यहाँ पर अगर variables हमें इस function को pass करने, तो यहाँ से हम option से वो कर सकते हैं, ठीक है अभी यहाँ पर इसका code लिखते है कि pick color, हमें color pick कैसे करना है, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले तो try catch लगाऊंगा, देखे try catch और अगर कुछ error आती है तो इस तरह से, तो यहाँ पर करते है console.error और यहाँ पर जो भी error आ रही है, उसको इस तरह से हम लॉक करेंगे, ठीक है और अभी try के अंदर यहाँ पर हमें जो picker है, उसको activate करना है अभी browser के अंदर जो eyedropper होता है, उसकी APIs हमें मिल जाती है, native APIs, right so उसके लिए हमें क्या करना होता है यहाँ पर लिखना है const और इसको नाम देते है eyedropper और new देखे इस तरह से आपको करना है new eyedropper ठीक है, ड्रॉपर इस तरह से अभी इस eyedropper के बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ अगर हम यहाँ पर करते है eyedropper तो यहाँ पर देखते है eyedropper, थोड़ी सी information इसके बारे में देखते है mdn के उपर तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह जो feature है यह experimental feature है अभी के लिए फिलाल लेकिन यह अभी browsers के अंदर implement कर रहे है दिरे-दिरे करके यहाँ पर आप देख सकते हो इसका support है देखे, chrome के अंदर यह पूरा काम कर रहा है और वैसे भी हम chrome extension बना रहे है तो हमें यहाँ पर कुछ भी problem होगा नहीं ठीक है तो यहाँ पर देखे iDropper के बारे में बहुत सारी information है कैसे इसको use करना है और क्या देखे, यहाँ पर दिया हुआ है कैसे use करना है तो आते हैं फिर से हमारे code editor के अंदर और यहाँ पर में करूंगा की देखे, यहाँ पर करते है await await और हमें करना है iDropper जो variable बनाया और हमने select किया है यहाँ पर अगर करता हूँ selected color इस तरह से store करते है एक variable के अंदर और यहाँ पर उसको log भी करते है so console.log selector color save करते है और चलते है फिर से browser के अंदर और यहाँ पर refresh करके अभी मैं क्या करूंगा फिर से color picker को open करता हूँ और अभी यहाँ पर करते है pick color तो कुछ भी यहाँ पर नहीं हो रहा है और यहाँ पर देखे errors कुछ आ चुकी है so यहाँ पर देखते है await is only valid in async function right so यहाँ पर यह जो await यूज़ कर रहे है तो यह जो function है इसको हमें async बनाना होगा so यहाँ पर async करते है फिर से एक बार refresh करते है errors को clear करते है और मैं यहाँ पर भी refresh करता हूँ और color picker को open करते है अभी मैं करूँगा pick color तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर magnifier glass open हमारा open हो चुका है और यह कोई भी color हम यहाँ पर pick कर सकते है देखिए वेबसाइट के उपर जो भी color है यहाँ पर हम pick कर सकते है इसकी खासियत यह है कि सिर्फ हम अभी chrome के अंदर नहीं हमारे पूरे computer के अंदर इसको pick कर सकते देखिए कोई भी vs code के अंदर से कुछ करना है या फिर अगर हमारे computer के और भी किसी folder से हमें करना है तो पूरे computer के अंदर से कोई भी color हम यहाँ पर अभी pick कर सकते है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर देखिए यह जो color है इसको मैं pick करता हूँ click तो आप console के अंदर देख सकते हो कि जो उसकी hex value है यह यहाँ पर हमें मिल रही है यह color हमने pick किया है ओके तो अभी हमें क्या करना है यहाँ पर जैसे ही color हम pick करते है जैसे color pick करेंगे तो यहाँ पर इस button के नीचे जो भी color हमने pick किया है उसको वहाँ पर दिखाएंगे ठीक है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले तो जो color pick किया है हमने यहां से उसको हमें send करना होगा हमारे दूसरे process के अंदर जो अलग से run हो रही है यहां पर इसके अंदर ठीक है इसके अंदर send करने के लिए सबसे पहले तो मैं क्या करूँगा यहां से selected color को यहां पर store नहीं करूंगा मैं यहां से इसको return करूंगा इस तरह से ठीक है हमारे इस function से हम इसको return करेंगे अभी यह जो process है इसके अंदर हम एक second parameter दे सकते देखे यहां पर एक async function में देता हूँ और इस तरह से इसको करते देखे यह function मैंने यहां पर दे दी अभी इसके अंदर basically हमें जो भी हमारा result है यह जो function जो भी return करेगी वो हमें इसके अंदर मिलता है इस process के अंदर हम इसको receive कर सकते हैं और by the way यह जो process है यह basically हमारा जो pop-up यहां पर open हुआ है यह वाला है और जो हमारी function execute हुई वो हमारे webpage के अंदर is dom के अंदर हुई है तो यह दो अलग processes है हमें यहां से value get करनी है हमारे extension के अंदर जो pop-up जो है यहां पर हमें get करनी है तो यहां पर यह process हमारी pop-up वाली है इस तरह से हम function देके यहां पर callback basically है यहां पर हम जो भी result है उसको get कर सकते है ठीक है तो यहां पर करते है injection results और यह कैसे दिखता है यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ console.log injection results चलते हैं फिर से हमारे chrome के अंदर और यहां पर आते हैं इसको मैं open करता हूँ देखें अभी यहां पर और एक चीज मैं open करता हूँ, जो हमारा यह वाला यह वाला kapakosol वाला क्यूँकि इह जो result है हमारा यह अभी यह यहां पर ने दिखेगा हमें यहां पर मिलेगा तो यहां पर अभी मैं करता हूँ pick color और कोई भी color एक पिक करते हैं देखें ये वाला logo वाला करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक array हमें यहाँ पर मिला है और इसके अंदर objects है देखें यह frame id है तो यहाँ पर multiple जो result है वो आ सकता है तो यह frame id के हिसाप से आता है 0 और उसके बाद शायद इंक्रिमेंट हो हो और यहाँ पर सबसे important जो है वो है result property और इसके अंदर वो value हमें मिल रही है रइट सो अभी क्या करेंगे यह array है array के अंदर जो पहला item है वो हमें चाहिए तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा सबसे पहले तो एक variable बनाता हो const और इस array से इसको इस तरह से structure करके लेंगे injection results से ठीक है अभी data के अंदर यह object हमें मिलेगा यह जो यहाँ पर हमें दिख रहा है ठीक है यह वाला यह वाला और अभी यहाँ पर क्या करेंगे check लगाएंगे if data.result अगर इसके अंदर result जो property है अगर उसके अंदर कुछ है कभी कभी हो सकता है कि नहीं है द color और pick color करने से पहले अगर मैं जो हमारा escape key है keyword के उपर मतलब हमारा pick का जो काम है वो अगर cancel करते हैं तो देखें क्या होगा यहाँ पर आप देख सकते हों देखें अभी result जो है वो null है तो वही basically हम यहाँ पर check करें अगर data.result अगर null नहीं है मतलब कुछ आ रहा है तो हम क् करते हैं कॉंस्ट कलर और कलर हमें मिलेगा data.result. इसके अंदर देखते हैं क्या है result यह वली जो प्रॉपर्टी इस तरह से अभी यहाँ पर कलर हमें मिल रहा है हमें क्या करना है यहाँ पर इस बटन के नीचे उसको डिस्पले करना है तो यहाँ पर हमने उसके लिए structure बनाय value तो इन दोनों को यहाँ पर गेट कर लेते हैं तो पॉपप.js के अंदर आके यहाँ पर मैं करता हूं कॉंस्ट एक कलर ग्रीड और यह हमें मिलेगा document.querySelector और यह हमने दिया इसको कलर ग्रीड और इसी तरह से जो कलर वैल्यू है उसको भी गेट करते हैं ठीक है document.querySelector अब हमें यहाँ पर आना है फिर से और यहाँ पर मैं क्या करूंगा देखिए तो इनर या फिर एक काम करते हैं कलर ग्रीड की जो style है वह बैग्राउंड हमें चेंज करना है उस ग्रीड का सो यहाँ पर करते हैं style.backround color और यह जो color हमें मिल रहा है यहाँ पर हम इस तरह से इसको assign करेंगे ठीक है तो basically किसी भी element की जो style है हम इस तरह से change कर सकते हैं JavaScript के अंदर अभी यहाँ पर एक चीज़ देखनी है color grid को हमने यहाँ पर कुछ CSS नहीं दिया हुआ है उसको select करते देखिए color grid और जो color grid है उसको basically उसको width और height हमें देनी है तो यहाँ पर करते है width 20 pixel और height भी करते है 20 pixel 20 pixel ठीक है और इसी के साथ मैं border radius करते हैं border radius 2 pixel हलका सा ठीक है 2 pixel चलते हैं और यहाँ पर एक बार फिर से इसको check करते हैं तो मैं यहाँ पर refresh करूँगा और फिर से open करूँगा इसको और pick color करते हैं कोई भी color देखिए यह वाला तो अभी यहाँ पर हमें कुछ भी दिखा नही अजिक बार inspect करते हैं और console के अंदर देख्ते हैं तो array यहाँ पर है और इसके अंदर result भी है color आ रह रहा है लेकिन यहाँ पर inject नहीं हो रहा है एक बार यहाँ पर देखते है extension के अंदर back हमें जाना होगा कोई भी error यहाँ पर नहीं है एक बार इस file को देखते हैं तो चाहिव से गेट किया है color agreed यहाँ पर इसके अंदर देखते है color agreed ठीके class भी यहाँ पर सही है और color value भी सही है फिर से देखते हैं यहाँ पर आता है थोड़ी दिर के लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पर इसको red color देते हैं फिर से, और इसके अंदर रिफ्रेश करके फिर से ओपन करते हैं और कोई कलर में पिक करता हूं यह कर लिया इंस्पेक्ट करते हैं तो इसके अंदर देखे अरे हमें दिख रहा है लेकिन यहाँ पर जो ओके सो इंजेक्शन रिजल्ट्स हमें दिख रहा है एक काम करते हैं कलर ग्रीड को यहाँ पर चेक करते हैं क्या वो यहाँ पर अविलेबल है या नहीं है तो फिर से मैं इसको open करता हूँ और अभी करते है click, color करते है select और inspect एक बार देखते हैं तो देखें ये भी available है यहाँ पर ओके तो ये problem यहाँ पर हो सकता है देखें ये span है तो ये क्या होगा ये होगा inline इसकी बज़े से ये width और height नहीं ले रहा है ठीक है मैं इसको करता हूँ display inline block अभी ये काम करना चाहिए ओके यहाँ पर आते हैं फिर से फिर से मैं इसको open करता हूँ और करते है pick color और यहाँ पर करते है blue तो आप देख सकते हो red यहाँ पर आ चुका है क्योंकि hard code हमने इसको किया है तो जल्दी से यहाँ पर आते है और फिर से करते है color ठीक है अभी इसके आगे यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जो hex value है उसकी वह दिखे तो उसके लिए हमारे पास color value नाम का expand है तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर आते color value यहाँ पर करना है inner text और इसके अंदर जो भी color है वह assign कर लेते इस तरह से फिर से इसको test करते हैं तो यहाँ पर मैं फिर से इसको open करता हूं और pick करते है कोई color तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो hex value है वह भी आ चुकी है और color भी है अभी जल्दी से इसको थोड़ी से style करते हैं तो उसके लिए आते है pop-up के अंदर और यहाँ पर selected color जो है उसको हम यहाँ पर select करते हैं यह basically उसका wrapper है तो यहाँ पर करते है display flex align item center और यहाँ पर और क्या करना है हमें margin top थोड़ी सी space उपर से चाहिए सो margin top करते है 20 pixel और अभी यहाँ पर क्या करते हैं देखिए यहाँ पर हम जो color value है उसको get करते है color value और यहाँ पर करते है margin left अभी यहाँ पर जो margin left क्यों करना है हमें आपको दिखाता हूं एक करते हैं तो देखें यह जो box है और यह जो text है उसके बीच में हमें space चाहिए सो यहाँ पर करते है margin left 5 pixel और जो text है उसको थोड़ा सा bold करते है तो font weight bold ठीक है टेस्ट करते हैं इसको आते हैं यहाँ पर color pick करते हैं yellow ally करते हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर यह हमने जो pick किया था और फिर हम यहाँ से इसको copy कर सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर और एक feature इसके अंदर डालेंगे जो की है जैसे हम pick करेंगे color को तो वह automatic हमारे computer के जो clipboard होता है उसके अंदर यह copy हो जाए तो सीधा हम इसको use कर सकते हैं पेस्ट कर सकते हैं right so उसको करने के लिए बहुत ही simple है यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर मैं करूंगा await और आपको पता होगा navigator api जाती है browser के अंदर उसका आप यहाँ पर use कर सकते हों so आपको करना है यहाँ पर navigate navigator और dot clayboard और यहाँ पर करना है write text और जो भी color है वो इसके अंदर हम pass करेंगे ठीक है अभी यहाँ पर करते है try catch हमें लगाना होगा क्यूंकि इसके अंदर error भी आ सकती है so यहाँ पर मैं करूँगा इस तरह से और अभी करना है catch error console.log या फिर error और जो भी error है यहाँ पर इसको pass करेंगे इस तरह से okay इसको मैं हटा देता हूँ और इसको एक बार test करता है ठीक है अभी मैं फिर से इसको करूँगा यहाँ से select pick color करेंगे इस बार blue करते हैं blue तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह आ चुका है और अभी अगर मैं URL के अंदर command भी करता हूँ क्योंकि यह clipboard के अंदर मेरा store होना चाहिए तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो color हमने pick किया था वो automatic copy हो चुका है हमारे clipboard के अंदर ओके तो हमारा extension अभी ready हो चुका है और एक चीज यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ बहुत ही interesting चीज है देखे मैं इसको burn करता हूँ जैसे कि हमने start में देखा था कि यह जो background.js file है यहाँ पर हम कुछ हमारा initial जो काम है वो अगर है हमारे पास तो वो कर सकते हैं तो यहाँ पर example के लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर late color इस तरह से एक variable बनाता हूँ और यहाँ पर करते है red for example ठीक है अभी यह जो हमारी file है यह हमारे service worker के अंदर run होने वाली है तो यहाँ पर सबसे पहले जबी extension हमारा install हो जाता है तो यहाँ पर इसके उपर हम एक listener time और इसके उपर करना है ओन देखिए इंस्टॉल एड लिसनर थोड़ा सा सिंटैक्स अलग है लेकिन कुछ इस तरह से हमें करना होता है इसके अंदर जो callback है वह हम इस तरह से देंगे और यहाँ पर करते है chrome.storage storage API आती है ब्राउजर के अंदर यहाँ पर करना है sync, set और इसके अंदर एक object पास करेंगे जो भी है color अभी यह विसके लिए क्यों कर रहा हूँ अगर इस worker से हमें कुछ data पास करना है कोई भी data हो सकता है configuration हो सकता है हमारे extension के लिए या फिर और कोई भी information हो सकती है जो कि हमें यहाँ से पास करनी है तो हम करते हैं वो storage APIs के त्र तरह से करेंगे तो इस value को हम हमारे दूसरे files के अंदर get कर सकते हैं कैसे आपको दिखाता हो देखें यहाँ पर click होने के बाद मैं क्या करूंगा यहाँ पर करते हैं देखें कॉंस्ट देखें कॉंस्ट कलर और करते हैं क्रों डॉट स्टोरेज डॉट सिंक डॉट गेट और यहाँ पर जो color है देखें यह color प्रॉपर्टी जो हमने background.js से जो भेजी है उसको हमें get करना है तो यहाँ पर करते हैं और इस तरह से एक callback हमें देना होगा तो callback यहाँ पर दे दिया और इसके अंदर हमें वह object receive हो जाएगा ठीक है तो इसको डिस्ट्रक्चर हम कर सकते हैं color प्रॉपर्टी उसके अंदर से get कर सकते हैं तो यहाँ पर करते है console.log और इसके अंदर दिखाते है color जो भी color हमें वहां से मिला है तो color इस तरह से और यह यहां पर इसको इस तरह से करने की भी ज़रूरत नहीं है इसको एक बार चेक करते हैं तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर refresh करता हूं और इसको clear करते हैं और एक बार देखते बैक जाके कुछ error यहाँ पर नहीं दिख रही है आता है फिर से यहाँ पर और अभी करता है color picker और अभी इसके उपर क्लिक करते हैं तो कुछ भी यहाँ पर नहीं हो रहा है और यहाँ पर अगर देखेंगे तो फिर से error यहाँ पर आ चुकी है और यह इसको नहीं मिल रहा है और इ इसको clear करता हूँ back आते हैं और इसको refresh करते है extension को और अभी चलते हैं यहाँ पर और करते हैं इसको मैं open करता हूँ pick color करता हूँ तो अभी देखें यह यहाँ पर कर रहा है और जैसे मैं यहाँ पर इसको इस तरह से करूँगा ओके तो console देखने के लिए हम यहाँ पर inspect करना होगा और इसके अंदर अगर देखेंगे तो देखें के color red मतलब हमारे background फाइल से जो भी हम data यहाँ पर भेजते हैं वो हम यहाँ पर get कर सकते हैं ठीक है यह एक हो गया अभी यहाँ पर और एक चीज आपको मैं दिखाता हूँ जो की बहुत ही interesting है अगर हम browser के अंदर देखते हैं देखें कोई और एक extension यहाँ पर open करके आपको दिखाता हूँ समझ लेते हैं कि color जिला यह एक बहुत ही famous extension है यह भी वही काम करता है color pick करने का तो यहाँ पर options आता है देखें options अगर मैं करता हूँ इसके उपर click तो अलग का जो extension है वह बहुत complex है और उसके लिए बहुत setting वगेरा आप user को UI provide करना चाहा रहे हो तो उसके लिए अलग से यहाँ पर मतलब यह extension जैसे open हुआ यहाँ पर इस तरह से अपने extension के लिए भी एक page create कर सकते हो तो उसको करने के लिए सबसे पहले हमें जाना होगा manifest.json के यह इस तरह से होना चाहिए options page और यहाँ पर एक string हम add करेंगे और वो है options.html ठीक है इस तरह से और अभी यह file हमें बनानी होगी तो यहाँ पर आता हूं मैं options.html और यहाँ पर जल्दी से generate करते हैं इसको इसके अंदर हमें यह सारी चीज़ें नहीं चाहिए इसको मैं निक here you can have your detailed ui save करते हैं और बिल्कुल उसी तरह से हम इसके लिए अलग से javascript file भी यहाँ पर include कर सकते हैं और css style sheet भी यहाँ पर include कर सकते हैं लेकिन अभी के लिए हम नहीं करेंगे लेकिन मैं आपको दिखाता हूं कि यह काम कैसे कर रहा हैं चलते हैं फिर से हमारे browser के अंदर और यहाँ पर आते हैं मैं इसको करता हूं फिर से refresh और अभी क्या करते हैं यहाँ पर आते हैं इसको मैं close करता हूं open करते हैं color picker और इसके अंदर अगर मैं अभी देखें यहाँ पर icon के उपर अगर right click करूंगा तो यहाँ पर options हमें दिख रहा है ठीक है इसके उपर अगर म कि सेटिंग्स वगेरा है जो कस्टम सेटिंग्स आपके एक्स्टेंशन के लिए वह उसका युआ यहां पर बना सकते हूं ठीक है ओके तो फाइनली हमारा जो एक्स्टेंशन है वो रेडी हो चुका है इसको फाइनली एक बार टेस्ट करते हैं तो यह वेबसाइट मैं ने और मेरे clipboard के अंदर ये store भी हो चुका है, अगर मैं paste करूंगा तो यह यहाँ पर दिख रहा है, ओक्या, यह extension हमारा भी development mode के अंदर है, और अगर आप चाते हो कि इसको publish करना है, तो वो भी आप कर सकते हो, उसके लिए आपको एक account बना के, जो भी extension का store है, एक रोम ओलोग का, वहाँ पर उसको, जो भी आपना project folder है, उसको zip में बना के आपको वहाँ पर upload करना होता है, तो कोई भी internet के उपर आपका जो extension है, वो download करके use कर सकता है, ठीक है, तो यह simple सा video था, इसके अंदर जो basic चीज़े है, वो हमने सीख ली है, तो इस knowledge का use करके, आपकी CB type का complex, जो extension है, वो बना सकते हो, तो उमीद करता हो कि इस video से आपको कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा, और अगर ऐसा है, तो जल्दी से video को like कर दीजे, और जो भी आपके doubts है, वो आप नीचे comment box के अंदर लिख सकते हो, और इसी के साथ में आप मुसे connect भी हो सकते हो, लिंक्डीन के उपर, ट्विटर के उपर, तो जो सारी links है, वो आपको मिलेगी नीचे description के अंदर, तो मैं आपसे मिलूँगा एक नहीं वीडियो के अंदर, तब तक के लिए, happy coding!